हाय गाइस आपका स्वागत है आपके अपने show M K J talks for investment in Hindi में। भाई, ये जो मेरा चैनल है M K J talks for investment इसमें मैं अलग तरह की वीडियो लाऊंगा, क्योंकि जो मेरा दूसरा चैनल है मनोज कुमार जैन, जिसको आप सभी ने सब्सक्राइब किया हुआ है, और नहीं किया तो उसको भी कर लीजिए, वहाँ मैं सिर्फ शेयर बाज़ार की बातें करता हूँ। पर यहाँ मैं बात करूँगा इन्वेस्टमेंट की। इन्वेस्टमेंट किसमें? फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट किसमें? मेंटल इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट किसमें? हेल्थ इन्वेस्टमेंट। यानी बेसिकली हमने यहाँ पर एक संपूर्ण इन्वेस्टमेंट करके एक कामयाब और एक बढ़िया, कहते ना, इन्वेस्टर बनना है, जो जीवन के हर क्षेत्र में एक बढ़िया इन्वेस्टमेंट कर रहा है और एक अच्छा जीवन बता रहा है। आज हम बात करेंगे middle class की। हमारे देश के अंदर अगर मैं बात करूं तो middle class जो है वो लुटने के लिए पैदा हुआ है। वो लुट रहा है, सुबह से शाम तक लुट रहा है। उसकी इनकम मिडल है, खर्चे वो अपनी इनकम के ऑलमोस्ट सारी की सारी इनकम खर्च देता है। जब वो अपनी सारी इनकम खर्च देता है तो वो किसके टारगेट पे आ जाता है? वो आ जाता है कंपनीज़ के टारगेट पे, वो आ जाता है ऑपरेटर्स, स्टॉक मार्केट के ऑपरेटर्स के टारगेट पे, वो आ जाता है सरकार के टारगेट पे। आपको मालूम है middle class सबसे ज़्यादा टैक्स देता है, क्योंकि middle class सबसे ज़्यादा कंजम्पशन करता है और हर चीज़ जो वो कंज्यूम करता है उसके अंदर लगा होता है इनडायरेक्ट टैक्स का तड़का। वो भरपूर इनडायरेक्ट टैक्स देता है। देना ज़रूरी है, देश तभी तरक्की करेगा। जितनी इनकम कमाता है उस पर डायरेक्ट टैक्स देता है, देना ज़रूरी है, तब भी वो तरक्की कर पाएगा। ये टैक्स देने के बाद, खर्चे के देने के बाद जो वो पैसा बचाता है वो भी उसका लुट जाता है, क्योंकि वो पैसा वो क्या करेगा आप बताइए? आपके उस पैसा बचेगा, आप क्या करेंगे? आप उस पैसे पैसे को लगाएंगे बैंक के एफडीज़ में, और आपके जान के आश्चर्य होगा, मैं तो कहूँगा शौक लगेगा आपको कि बैंक की एफडी का जो रिटर्न है वो इतना कम है कि वो हमारे हमारे जो इन्फ्लेशन है उसको भी कवर नहीं कर पाता। यानी जब हम बैंक में पैसा जमा कराते हैं तो वहाँ ब्याज मिलता है छः सात परसेंट, जिस पे थोड़ा बहुत टैक्स लग जाता है, तो हार्डली पाँच एक परसेंट का ब्याज मिलता है, ठीक। और इन्फ्लेशन जो हमारे देश में चल रही है आठ परसेंट आजकल, और अगर इन्फ्लेशन कम हो जाती है तो आपको पता है ब्याज की दरें कम हो जाती हैं। तो यानी रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारी कंट्री के अंदर ऑलमोस्ट नेगेटिव होता है, और जब वो नेगेटिव होता है तो कमाई सेविंग्स पर भी नहीं होती। लोग रिटायरमेंट के लिए पैसा जोड़ते हैं हैं और जब रिटायर होते हैं तो पता चलता है कि वो पैसा भी वेस्ट रहा, वो सफिशेंट ही नहीं है उनकी इच्छाएं, उनकी ज़रूरतों को पूरा करने का, जो वो रिटायरमेंट के वक्त सोचते हैं जब हम रिटायर होंगे तो इस तरह से खुशहाल जीवन जिएंगे, वो पैसा उनको पूरा नहीं पड़ता। अब इसका तरीका क्या है? तरीका क्या है? अगर आप सिर्फ एफडी में पैसा रखेंगे तो लॉन्ग रन में आप लूज़र हैं। बेसिकली वहाँ भी एक प्रकार का छुपा टैक्स, जिसको इन्फ्लेशन टैक्स कहते हो, आप वो पे कर रहे हैं। तो अब मन में विचार आएगा भाई अगर वहाँ भी टैक्स है, यहाँ भी टैक्स है, जीवन में टैक्स है, सेविंग ना करें, सारा खर्च दें। भाई सारा खर्च दें, इसके ऊपर अलग चर्चा करेंगे भी कितना खर्चना चाहिए। आज हम बात करेंगे middle class जो सेविंग करता है उसमें भी लुटता है, क्योंकि वो अपने इन्फ्लेशन को भी बीट नहीं कर पाता। ये आप चेक कर सकते हैं, डाटा है, आप चेक करें। इसका भी इलाज क्या है? इसका इलाज ये है कि आपको अपनी सेविंग्स को धीरे धीरे करके रियल एसेट्स में लगाना चाहिए, मॉनेटरी एसेट्स में नहीं लगाना चाहिए। देखो, इन्वेस्टमेंट दो तरह की होती है। बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं मॉनेटरी एसेट्स में, बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं रियल एसेट्स में। जब इन्फ्लेशन होती है तो रियल एसेट्स की वैल्यू बढ़ती है, रियल एसेट्स की वैल्यू बढ़ती है तो उससे आपको लाभ होता है, वो इन्फ्लेशन को बीट कर देता है। मैं आपको उदाहरण देता हूँ, बड़ा अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ। देखो, मैंने जब पहली होंडा सिटी ली थी तो वो मेरे को पड़ी थी, पहली होंडा सिटी जो मैंने ली थी, <laughs> थोड़ा बीच में कैमरा का वेट ज़्यादा है, वो हिल जाता है। तो जो मैंने पहली होंडा सिटी ली थी, मुझे याद है छः लाख अड़तालीस हज़ार की ली थी। उस ज़माने में सेल टैक्स आठ परसेंट होता था, छः लाख का आठ परसेंट अड़तालीस हज़ार, छः लाख अड़तालीस हज़ार में। उसी वक्त मैंने एक साथ वाला प्लॉट छः लाख का ख़रीदा था, जिसकी आज कीमत तीन करोड़ की है। और वो होंडा सिटी तो खैर बर्बाद ही होगी, ख़त्म ही होगी। लेकिन आज भी अगर आप होंडा सिटी लेने जाएँ, होंडा सिटी लेने जाएँ बढ़िया वाली, चलो होंडा सिटी उस ज़माने में बड़ी प्रीमियम कार होती थी, उसको छोड़ दीजिए, आप बहुत प्रीमियम कार लेते क्योंकि उस वक्त होंडा सिटी जस्ट लॉन्च हुई थी, तब ये बड़ी बड़ी गाड़ियों में आया करती थी। आज उस तरह के लेवल की गाड़ी मान लो कितने की होगी, एक करोड़ रुपये की होगी। और मेरी जो प्रॉपर्टी है जिसमें मैंने छः लाख रुपए लगाए थे वो हो गई पाँच एक करोड़ की, मेरा ख्याल मैं तीन करोड़ भी गलत किया, चार पाँच करोड़ की है। तो यानी तीन गुना रिटर्न हो गई ना। आप ध्यान से देखिए, यानी मैंने इन्फ्लेशन के हिसाब से कार को ले लिया, जबकि उसमें मैंने ज़्यादा लिए, एक करोड़ का नहीं कहना चाहिए, चालीस पचास लाख की हो जाएगी। फिर भी मैंने कहा चलो एक करोड़ की भी मान लो, तभी प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट ने कितना निवेश दिया मुझे रिटर्न, तीन करोड़। यानी कहीं ना कहीं मेरी प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट है उसने पचास से एक करोड़ के मान के चलो, उसको चार से छः गुना बीट कर दिया इन्फ्लेशन को। लेकिन अगर आपने मैंने वो पैसा आज उसमें लगाया होता है एफ डीज़ वगैरह में, तो इतना थोड़ी होता, वो कितना हो गया होता, वो मुश्किल से पचास साठ लाख रुपया होता। भाई छः लाख रुपए लगाता, सात साल में डबल होते, बारह हो जाते, चौदह साल में डबल हो जाते, बारह चौबीस हो जाते, फिर इक्कीस साल में डबल हो जाते तो अड़तालीस अड़तालीस लाख हो जाते, पचास लाख हो जाते। मुश्किल से इन्फ्लेशन को बीट भी नहीं कर पाते, इन्फ्लेशन के आसपास ही पहुंच जाएं वही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो बाकी इन चीज़ों की प्राइस है ना, वैसे सही इन्फ्लेशन भी नहीं है इन चीज़ों में। अगर आप देखेंगे कार वार है, ये टेक्नोलॉजिकल चेंजेस की वजह से इनकी कॉस्ट कम हो जाती है, डिमांड बढ़ने से भी कॉस्ट कम हो जाती है, इन्फ्लेशन ओवरऑल देखी जाती है। तो ओवरऑल इन्फ्लेशन को हमारा वो पैसा बीट नहीं कर पाता। तो अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा, सर आपने कह दिया, हमने सुन लिया, आपने कह दिया, हमने सुन लिया, अब ऐसे हम कैसे रियल एस्टेट में पैसा लगा दें? रियल एस्टेट में थोड़ा पैसा लगता है, रियल एस्टेट में बहुत सारा पैसा, बहुत सारा पैसा लगता है सर, बहुत सारा। आप कह रहे हो, हवा में बोल रहे हो, रियल एस्टेट में पैसा लगाना बड़ा मुश्किल और दिक्कत वाला काम है, ऐसे रियल एस्टेट में पैसा नहीं लगा सकता। बिल्कुल सही। आपको अपना पैसा रियल एस्टेट में लगाने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए जो आपके पास नहीं है। आपको पहले अपनी सेविंग्स को धीरे धीरे और रियल एस्टेट्स में लगाना चाहिए, जैसे आप स्टॉक मार्केट में लगा सकते हैं, पर स्टॉक मार्केट खतरे की जगह है। जैसे प्रॉपर्टी है ना, आप देखेंगे लॉन्ग रन में चढ़ती है, चढ़ती है, चढ़ती है, वो भी गिरती है। जैसे प्रॉपर्टी भी गिरती है, ऐसा नहीं नहीं गिरती है, लेकिन वो आप उसके डेली रेट तो पूछते नहीं हो, तो जब प्रॉपर्टी गिरती है तो आपको इतना फील नहीं होता। पर अगर स्टॉक मार्केट गिरती है तो रोज़ भाव आता रहता है, आपको पता चल जाता है मेरे स्टॉक्स की वैल्यू गिर गई, वो पेपर में पब्लिश होता है, उसको देख के आप उदास हो जाते हैं। तो इसलिए स्टॉक मार्केट आपको इतना अट्रैक्ट नहीं करती है। देखो, जब मैं इस चैनल पे स्टॉक मार्केट की बात कर रहा हूँ तो मैं ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा, इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ। और जब मैं इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ तो मेरा जो उद्देश्य है वो सिंपल और साफ है। मेरा सारा का सारा ध्यान जो है वो उन पर है, उन एसेट्स क्लास पर है स्टॉक मार्केट की जो इंडेक्स के हिसाब से मूव करती है। तो मैं यहाँ कहूँगा मैं इंडेक्स्ड म्यूचुअल फंड की बात कर रहा हूँ, जैसे ईटीएफ हो गए, जैसे इंडेक्स म्यूचुअल फंड हो गए। ईटीएफ बड़ा ईजी है, वो बाजार में खुलते बढ़ते हैं, दिन भर में आपको जब अच्छा लगे आप उसको खरीद सकते हैं। तो ऐसे एरियाज़ में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट सेफ रहती है। और अगर इन्फ्लेशन मान लीजिए मैं बताऊं आपको आठ एक परसेंट है, तो ये रिटर्न जो इस तरह के इंडेक्स म्यूचुअल फंड में जो आती है वो उसकी डेढ़ गुना से पौने दो गुना आती है। यानी अगर इन्फ्लेशन चल रही है आठ परसेंट तो आपको बारह तेरह परसेंट मिल जाएगी लॉन्ग रन में, बारह से सोलह परसेंट के बीच। इसमें आप तड़का लगा सकते हैं M K J fix fix double, fixed fix double बाबू, फिक्स्ड फिक्स डबल, और फिर आप अपनी रिटर्न को बढ़ा सकते हैं। और उस केस में जो आपकी रिटर्न है वो यहाँ से मतलब डेढ़ गुना और हो जाएगी, यानी बारह से सोलह परसेंट है तो उसको डेढ़ गुना कर लीजिए, अट्ठारह से चौबीस परसेंट आप रिटर्न निकाल सकते हैं अगर आप M K J fix fix double को सिस्टमेटिकली जैसे मैंने समझाया उसके हिसाब से करें। अब आप कहेंगे sir M K J fix fix double, इस पर बहुत सारी मेरी वीडियो बनी हुई है, आप गूगल पे या यूट्यूब पे लिखिए M K J fix fix double या M K J F F D, आपको मेरी वीडियोज़ मिल जाएंगी। उससे आप पूरी नॉलेज ले सकते हैं अभी किस तरह से आप इंडेक्स्ड फंड में, इंडेक्स ई टी एफ में पैसा लगा के मार्केट की वोलेटिलिटी को बीट करते हुए, मार्केट के खतरों से बचते हुए लॉन्ग रन में एक अच्छी वेल्थ जनरेट कर सकते हैं। ये फॉर्मूला उनके लिए सही है जो, जो सीधे साधे भोले भाले कंज्यूमर्स हैं, भोला भाला middle class जिसको शेयर बाजार का कुछ नहीं पता, क्योंकि शेयर बाजार में आप किसी के कहने पे जाओगे ना तो आपको लालच आ जाएगा, लालच आ जाएगा, आप वहाँ दुगना तिगुना चौगुना पैसा लगाओगे और फिर वो आपका पैसा सूनर और लेटर ट्रेडिंग के चक्कर में डूब जाएगा। ट्रेडिंग करनी चाहिए, वो पहले स्टेज में नहीं करनी चाहिए, ट्रेडिंग को सीखना चाहिए और सीखने में मेरे हिसाब से कम से कम आपको छः महीने से साल तो लगता ही है। और अगर आप आराम आराम से सीखने वाले व्यक्ति हैं, धीरे धीरे सीखने वाले लगती हैं, तो आपको दो ढाई साल भी लग सकते हैं। अब आप कहेंगे कि सर इतना समय, अरे एक बात बताओ, आप एक दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख रुपए की नौकरी के लिए अट्ठारह साल, बीस साल पढ़ते हो। अट्ठारह साल तो ट्वेल्थ तक पढ़ते हो, फिर उसके बाद तीन साल ग्रेजुएशन करते हो, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो दो साल, यानी पच्चीस साल की उम्र तक आप पढ़ते रहते हो, तब जाके इस काबिल बनते हो कि आप दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख रुपए महीने वाली नौकरी कर सको, डिपेंडिंग अपॉन आपके नॉलेज कैसी है, आपने कौन सा कोर्स किया और किस तरह से पढ़ाई की है। लेकिन जब शेयर बाज़ार में आते हो तो आप कहते हो दो दिन के अंदर, चार दिन के अंदर, महीने के अंदर कोई हमें बता दे, कोई गुर सिखा दे, जिससे हमें ऐसा मोटा मुनाफा हो जाए कि हम जो है अनिल अंबानी तो छोड़िए, अब तो रहा नहीं, मतलब इतना अमीर, मुकेश अंबानी को, अदानी को, अंबानी को, टाटा को, बिरला को, सबको पीछे छोड़ के सबसे आगे निकल जाए। ऐसा होता थोड़ी है। इस लालच में तो अभी मैं अभी जब ये वीडियो बनाने के मूड से आया था, एकदम फ़ोन आया, सर आजकल बाज़ार बहुत तेज़ है। मैंने कहा हाँ। सर आप, आप ट्रेडिंग नहीं करते? मैंने कहा यार नहीं, मैं नहीं करता। सर आप करते हो गए सर, ये नुकसान हो गया क्या? मैंने कहा नहीं यार मैं नहीं करता, और किसी के कहने पर तो मैं कभी भी नहीं करता। आप फ़ोन को काट दो। मैंने फ़ोन काट दिया और मैंने मैंने फ़ोन काट दिया। फिर उसका थोड़ी देर फ़ोन आ गया, सर क्या बात है, आप हाँफ रहे हो? मैंने कहा हाँफ नहीं रहा, जॉगिंग कर रहा हूँ। हाँ, मैंने कहा हाँफ रहा हूँ कि ठीक हो? मैं हाँ जॉगिंग। सर जॉगिंग कर रहे हैं ना, बहुत बढ़िया। सर आप शेयर बाज़ार में भी जॉगिंग करिए। लो भैया, इस लालचों की वजह से लोग मरते हैं। कई बार लोग कहते हैं सर आप टिप नहीं देते, आप नहीं बताते ये वाला शेयर खरीद लो, आप वो बताते जो शेयर आपने खरीदा। भाई टिप जो देता है ना वो बायस्ड हो जाता है, उसको लगता है जैसे किसी को आपने ड्यूटी दे दी, जैसे मैं टीवी प्रोग्राम्स में देखता हूँ, उनका रोज़ आपको उन्होंने कमाई देनी है, पाँच रुपये की कमाई, सौ रुपये की कमाई, पाँच सौ की कमाई, हज़ार की कमाई, पाँच हज़ार की कमाई, दस हज़ार की कमाई, लाख की कमाई, उनको एक रोज़ का टारगेट होता है भाई इतने रुपये कमाने, ये वाला आप सौदा कर लो। तो एक आदमी की अगर ड्यूटी हो जाएगी तो उसको कोई ना कोई ट्रेड ज़रूर देना जिससे आपको मुनाफा हो, आपने उसको इस बात के पैसे दिए या आप उसका प्रोग्राम वॉच करते हैं इस वजह, इस उम्मीद से, तो क्या करेगा, जिस दिन माहौल नहीं भी होगा तब भी ज़बरदस्ती का आपको सौदा देगा कि नहीं देगा। शेयर बाज़ार में रोज़ माहौल नहीं बनता, तो वो जो है ना आपको वो अच्छा, फिर वो सौदा जिस जो भाग रहा हो उसको बताएगा, जो गिर रहा हो उसको बताएगा, गिरते को कहेगा बेचो, बढ़ते को कहेगा खरीदो। तो वो जो होता है ट्रेंड के साथ चलते हैं, उनका दोष नहीं है, उनका व्यापार है, उनका काम है, उनका बिजनेस है, उनका कार्य है, इसी बात की उनको तनख्वाह मिलती है या हम उनको पैसे देते हैं। ये तो हमें देखना है ना कि हमें वो चीज़ सूट करती है कि नहीं करती है। तो जब तक बेटा इन छोटी छोटी बातों को आप नहीं समझोगे, शेयर बाज़ार में लुटते रहोगे। तो middle class जो है वो तो लुटता ही है, शुरुआत करता है आमदनी से, जब वो पैसा कमाता है, इनकम टैक्स देता है, तब उसकी जेब से पैसे कट जाते हैं। मैं यहाँ अच्छे बुरे की बात नहीं कर रहा हूँ, पैसे जाने की बात कर रहा हूँ। फिर जब वो खर्चता है उस पर इनडायरेक्ट टैक्स जाता है, उस पर भी उसको लुट जाता है थोड़ा बहुत। अब जो सेविंग होती है हिसाब से वो तो उसकी अपनी है ना, उस पर उसको फ़ायदा होना चाहिए नहीं, वो बैंक में एफडी कराता है, उस पर भी उसको कम इंटरेस्ट मिलता है, उस पर टैक्स कट जाता है और नेट वो इन्फ्लेशन को बीट नहीं कर पाता, इसलिए लुट जाता है। शेयर बाजार की तरफ अट्रैक्ट होता है, वो सोचता है यहाँ मोटा पैसा कमाऊंगा, यहाँ लोग टाटा अंबानी बिरला राकेश झुनझुनवाला बनूंगा। राकेश झुनझुनवाला भी जो है ट्रेड करता है पर इन्वेस्टमेंट भी करता है।
M K J trading cum investment strategy है जो इन बड़े दिग्गज लोगों को ध्यान में रख के मैंने बनाई है, जिसके चलते मैं इन्वेस्टमेंट कम ट्रेडिंग करता हूँ और कभी भी नुकसान में नहीं आता। इसके लाइव डेमो मेरे दूसरे चैनल पे देख सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य ये हो गया कि जब तक आप चीज़ों को खुल के नहीं समझेंगे, आप middle class के middle class रह जाएंगे। Middle class की लीग को तोड़ना है ना, तो ये जो बातें मैंने बताई हैं, इस वीडियो को पाँच पाँच दस दस बार देखो। अगर आपको मज़ा आए अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। जब तक हम ये सोचेंगे नहीं कि हम middle class मिलकर आगे बढ़ें, हम बढ़ नहीं पाएंगे। तो ये था आज का कार्यक्रम। आपको कैसे लगा हमारा ओवरऑल इन्वेस्टमेंट की ये वीडियोस अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए। इस तरह की बहुत सारी वीडियो मैं इस चैनल पर हर हफ्ते लेके आऊँगा। मैंने अभी टारगेट रखा हफ्ते में एक वीडियो, ताकि आपको आनंद और आनंद आए।